The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, coronavirus के बारे में एक viral load का कॉन्सेप्ट है और उसका क्या मतलब होता है, ये coronavirus, SARS, C O V two, pandemic, Covid, भाई साहब सबको पता है। इसमें जितने ज्यादा वायरस आपके अंदर होंगे मौजूद, या दो एस्पेक्ट है इसमें। नंबर एक, जितने ज्यादा वायरस एंटर करेंगे, एक हो गया वो, ठीक है, उसको बोलते हैं Infectious Dose, कि कितने अमाउंट ऑफ वायरस चाहिए। क्या एक वायरस आपके अंदर जाएगा तो क्या वो इंफेक्शन कर सकता है, क्या वो अकेला इंफेक्शन कर सकता है, कि उसका कोई डोज है कि हाँ पचास वायरस चाहिए, हजार वायरस, क्योंकि आपके अंदर जब आप कोई पेशेंट जब खांसता है या छींकता है तो वहां पे करोड़ों मिलियंस वायरस होते हैं, ठीक है, और आपके शरीर में भी ऐसे ही बहुत हजारों करोड़ों लाखों मिलियंस वायरस पैदा होते हैं, यानी मल्टीप्लाई हो होके। सो, यहां दो कॉन्सेप्ट हम समझेंगे, Infectious Dose का और viral load का, और फिर बात करेंगे कि viral load जो है, ऑब्वियस सी बात है, ज्यादा वायरस आपके अंदर तो ज्यादा रिस्पॉन्स, ज्यादा रिस्क, डेथ का भी, सीरियस बीमारी होने का भी। तो इस वायरल रिस्क को या viral load को कैसे कैसे कम किया जा सकता है उस बारे में हम बात करेंगे आज। बहुत बढ़िया टॉपिक, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो सबसे पहली बात, इसमें Infectious Dose जो होता है, देखिए इन्फ्लुएंजा वायरस के जैसा वायरस है ये, इन्फ्लुएंजा लाइक वायरस, और इसमें रेस्पिरेटरी वायरस इंफेक्शन के अंदर स्टडीज बहुत हो चुकी हैं। इस पर्टिकुलर वायरस के लिए ये देखा गया है कि ज्यादातर इन्फ्लुएंजा के वायरसेस हैं उनमें सिर्फ दस वायरस पार्टिकल, सिर्फ दस, टेन वायरस पार्टिकल भी अगर आपके अंदर चले गए तो वो आपको इन्फेक्ट कर देंगे। This is the infectious dose of that virus. अभी फिलहाल सार्स coronavirus के लिए ये इसका नंबर डिसाइड नहीं हुआ है, पता नहीं चला एग्जैक्ट कि कितना है, लेकिन जब एक नॉर्मल इन्फ्लुएंजा वायरस या ज्यादातर इन्फ्लुएंजा वायरस के लिए सिर्फ दस वायरस पार्टिकल काफी हैं, तो कोरोना के लिए वो या उससे कम हो सकता है। The infectious dose is actually low, right? मतलब हो सकता है दो चार पार्टिकल ही आपको इन्फेक्ट कर दें, ये माना जा रहा है। अब एग्जैक्ट नहीं पता है, scientist are working on it.
Viral load क्या होता है? अब वायरस अब आपके अंदर गया तो वो रेप्लिकेट होना शुरू करता है। अब याद रखिए, चाहे आप viral load का मतलब क्या है कि आप आपके पूरे शरीर में कितने वायरस हैं, राइट। हम अगर आपके नेजोफेरिंग्स में नाक से या गले से एक निकाल के viral titer भी निकालेंगे तो वो गले का, मुंह का टाइटर होगा। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मुंह के अंदर वायरस आपने क्लीन हो गया, निकल गया है, लेकिन अंदर है, कहीं ना कहीं बॉडी में, इंटेस्टाइन में है, आपके लंग्स में है, वायरस है। तो virus, ideal viral load means आपके पूरे शरीर में कितना वायरस है, right, the virus replicating in the infected person. अब ये चीज आप सोच के देखो, ये किस पे डिपेंड करेगी? आने वाले वायरस पे। अगर आने वाले वायरस पे डिपेंड करती है तो ऑब्वियस सी बात है, एक वायरस अगर एक से दो करेगा तो दस वायरस दस से बीस कर देंगे और वो दस गुना स्पीड बढ़ेगा। सो यस, नंबर एक उसका Infectious Dose पे फर्क पड़ता है। तो इस Infectious Dose को कम करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं जो मास्क है। मास्क पहनने से ऐसा नहीं है कि हमारे अंदर वायरस नहीं जाएगा, हमारे अंदर कम वायरस जाएगा। नंबर दो, जो बाहर फेंकेगा वो कम फेंकेगा, या ना के बराबर, अगर सही से फिटिंग वायरस है, सही से फिटिंग मास्क है तो नहीं फेंकेगा बाहर। सो मास्क का रोल इसमें आता है। सैनिटाइजेशन ऑफ हैंड्स, अल्कोहल, ये सब का रोल आता है कि हमारा Infectious Dose मिनिमाइज हो जाए। और अगर हमारा वायरस चार भी अंदर चले गए तो अब ये viral load जो है ये डिसाइड इसमें नहीं है कि आपके अंदर कितने गए, क्योंकि चाहे दस गए बीस गए, स्पीड बढ़ जाएगी, यानी लोड जल्दी आ जाएगा, बीमारी जल्दी आ जाएगी अगर ज्यादा वायरस आए, लेकिन आपके शरीर उसको कितना मल्टीप्लाई होने देगा ये आपके शरीर पे डिपेंड करता है। ये किस पे डिपेंड करेगा? आपके जीन्स, आपकी खुद की इम्यूनिटी, आपकी उम्र, ठीक है ना, और आपके शरीर में मौजूद जो अभी के डिफेंस पर्पसेस हैं, आपके सिस्टम है कितने अच्छे हैं, आपका पर्टिकुलर बॉडी में इम्यूनिटी कितनी है। अगर आपके जेनेटिक बोलते जीन्स बोलते हैं कि भाई आप बहुत ज्यादा ससेप्टेबल हो ऐसी बीमारी के, तो आपके अंदर हो सकता है viral load बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई हो जाए और तब तक आपका शरीर कोई रिस्पॉन्स ना दे, क्योंकि viral load ऐसा तो है नहीं, क्योंकि वायरस तो मल्टीप्लाई करता रहेगा, उसको कोई ना कोई रोकेगा, वरना दूध उबलते उबलते गिर जाएगा। अब शरीर का दूध उबल के गिर जाएगा तो शरीर तो गया, राइट। सो शरीर उसको रोकता है। उसको रोकेगा कौन? आपका दिमाग, आपकी इम्यूनिटी, आपके बॉडी के जो एंटीवायरल सेल्स हैं, लिम्फोसाइट्स हैं, बी लिम्फोसाइट्स, एंटीबॉडीज, वो सब, राइट। इस पे कौन डिपेंड करेगा? इस पे बता, इसमें डिपेंड करेगा कि आपको पहले कभी ऐसा वायरस हुआ है क्या, पहले कभी इसके जैसी कोई वैक्सीन लगी है क्या। अगर आप पहली बार कोविड से इन्फेक्टेड हो, दूसरी बार आपके अंदर coronavirus या कोविड वापस जाता है, तो अब की बार आपकी बॉडी उतना viral load होने ही नहीं देगी, उतना viral load होने ही नहीं देगी तो उतना बीमारी ही नहीं होगी। So that is the concept of viral load जो डिपेंड करता है आपकी इम्यूनिटी पे, और उसी चीज को कम करने की ये सारी दुनिया भर की दवाएं हैं। High viral load is linked to high risk of pneumonia and death, simple. अब उसमें जो दवाइयां आती हैं, ये चाहे आपने स्टार्टिंग फेज में, अर्ली फेज में आपने फाविपिराविर ले ली। फाविपिराविर पे वीडियो है जिसमें हमने समझाया कि वो कैसे आपके वायरस के आरएनए, आरएनए पॉलीमरेज को इनिबिट कर देता है, तो रेप्लिकेशन नहीं हो पाता, viral load कम हो जाता है। Viral load कम हो जाना मतलब आपके बॉडी की हेल्प हो जानी कि उसको मार दो भाई, वो अर्ली स्टेज में। एक बार viral load बढ़ गया फिर फाविपिराविर उसको कुछ नहीं कर पाएगी, ज्यादा कुछ नहीं कर पाएगी। एक बार viral load बढ़ गया तब भी और पहले भी एचसीक्यूएस काम आती है। एचसीक्यूएस के साइड इफेक्ट है, बिल्कुल है, पोटेंशियल साइड इफेक्ट, लेकिन काम अभी भी आती है, अभी भी की जाती है। ऐसे ही आइवरमेक्टिन को भी काम में लिया जाता है, जिसपे भी हमने रिसर्च करके बताया था, ऑल्दो वो ऑफिशियली नहीं यूज होता, अनऑफिशियली यूज होता है। आइवरमेक्टिन अभी रिकमेंडेशन में नहीं आई है, फिर भी यूज होता है आइवरमेक्टिन, एचसीक्यूएस। फिर जो ओसेल्टामिविर है, फ्लूविर है, न्यूरामिडेज इनहिबिटर, वो भी यूज होता है। वो सारे एजिथ्रोमाइसिन भी यूज होता है। ये सब क्या करते हैं, ये सारे viral load कम कर देते हैं। जब viral load हम कम कर देते हैं तो आपका शरीर को आसानी हो जाती है वायरस को मारने की। सो, अब समझिए, अव्वल तो वायरस आपके अंदर गया तो आपके शरीर के अंदर आपकी उम्र के अनुसार 80-90% चांस है कि आपको कुछ नहीं होगा, आप ठीक हो जाओगे। 10% चांस है जो आप बीमार होगे, उस 10% में भी अगर आपको सही वक्त पे दवा मिल गई तो आपको कुछ नहीं होगा, सही वक्त पे मॉनिटरिंग मिल गई, सही वक्त पे डॉक्टर मिल गया तो आपको कुछ नहीं होगा। तो viral load कम करने का ये सारे तरीके हैं। नंबर 1 is prevention, कि आप बाहर से अंदर मत आने दो। Number 2 is your immunity. Number 3, even ये देखा गया है, चाहे हम हल्दी की बात करें, चाहे हम मतलब अश्वगंधा की बात करें, चाहे गिलोय की बात करें, चाहे लेमन की बात करें, चाहे केवल सिर्फ पानी की बात करें, जब आपके शरीर में खूब सारा पानी होता है वो लिटरली वायरस को फ्लश आउट करता है। लिटरली आपका फ्लश आउट होता है वायरस आपकी बॉडी से, तो viral load कम होता है। सो, पानी इटसेल्फ आपका viral load कम कर सकता है। सो, ये कंपाउंड चीज है समझने वाली, डरने वाली चीज नहीं है coronavirus. ये अगर आप समझ गए तो आप उससे बच जाओ। बिल्कुल वैसी बात है कि अगर हमें नहीं पता कि भाई ये, ये मच्छर है, ये बहुत सारे मच्छर है, बहुत सारी मक्खियां हैं, मक्खियों से तो फिर भी कोई मक्खी काटती नहीं है, तो हम डरने लगे, भागें यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ, मधुमक्खी ना हो तो। लेकिन अगर हमें पता है ये क्या है तो हम उसमें अपनी मच्छरदानी लगा के, मक्खियां को वो लगा के आराम से उनको भगा सकते हैं, थोड़ा सा स्प्रे करके भगा। हमें पास नॉलेज होना चाहिए ये क्या चीज़, वरना हम त्राही त्राही करने लग जाएंगे। सो coronavirus को समझिए, viral load को समझिए। Viral load कम करने के लिए ये सारे सिस्टम है। Viral load का कॉन्सेप्ट ही इसी में आता है कि कोई भी दवा आज तक जितनी भी निकली है या निकलेगी वो viral load ही कम करेगी। और अगर आपके सिस्टम में आपको viral load कम करना है तो 4-5 चीजें करना शुरू करिए। Regular exercise, आठ घंटे की नींद, तीन चार लीटर पानी, ये बेसिक है भैया। और घर का बढ़िया स्पाइसी हल्दी तड़का लगाया हुआ खाना, हल्दी खूब डालिए, लहसुन अदरक खूब डालिए, खाना खाइए, कॉफी पीजिए, कॉफी इज गुड, गार्गल करिए, गार्गल इज गुड। गार्गल से क्या होगा, देखिए प्रॉब्लम कहाँ है, लोग ऐसे ऐसे दावे करने लग जाते हैं सिर्फ गर्म पानी से गार्गल करोगे कोरोना खत्म हो जाएगा, वो गलत। लेकिन गर्म पानी से गार्गल करने से मुंह के अंदर जो कोरोना ऊपर ऊपर है, मान लीजिए अभी coronavirus किसी ने छींका, मेरे मुंह में गया, तो एकदम से नहीं वो अंदर घुस जाएगा, वो जाएगा सलाइवा पे थोड़े बहुत होंगे, थोड़े बहुत अंदर चले जाएंगे दस बारह, तो इन्फेक्शन तो करेगा, लेकिन उस समय आपका viral load कम कर सकते हैं अगर आप गर्म पानी पी के गरारे कर लेते हैं, बीटाडीन के गरारे करो, नमक वाले गरारे कर लो, कुछ भी कर लो। इसीलिए, और गला भी ठीक करता है, गला भी सूद करता है, ऑल्दो इसका कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन द पॉइंट इज उससे viral load कम होगा, बीमारी ठीक नहीं होगी। सो ये बोलना गलत है कि ये चीज ट्रीटमेंट है, ये बोलना सही है कि ये हेल्प कर सकता है। अल्कोहल वल्कोहल मुंह में नहीं डालना, दारू वारू मुंह में नहीं, उससे नहीं होता ठीक, उससे आपकी इम्यूनिटी कम होती है, अल्कोहल से इम्यूनिटी कम होती है। रेगुलर गार्गल्स कर सकते हैं, उससे गला ठीक रहता है, गले की कंजेशन ठीक होती है, पानी ज़्यादा पीने से बलगम ठीक होती है, सांस ठीक रहती है। सो बहुत सारा स्टीम लेने से अंदर सब कुछ बेहतर रहता है। So a lot of things can reduce your viral load, you can do that, right. जैसे कि अगर कहीं पर भी अगर हम बात करें दवाइयों की, जिंक की, विटामिन सी की, ये सब आपकी इम्यूनिटी बढ़ाते हैं, आपकी इम्यून सिस्टम को हेल्प करते हैं इस वायरस को आगे बढ़ने ना देने से। सो viral load कम करना आपके हाथ में है। अगर आपकी इम्यून सिस्टम कॉर्टि आपका जो साइटोकाइन स्टॉर्म पैदा कर रही है, तब आप बहुत ज़्यादा बीमार हो जाओगे, तब उसको रिड्यूस करना डॉक्टरों के हाथ में है। वो हम आपके चाहे स्टीरॉइड्स दे के करें, डेक्सामेथासोन जो आपको हॉस्पिटल में दिया जाता है, इंट्यूबेट करके करें, सपोर्टिव थेरेपी से करें, ये उस समय के सिचुएशन पे डिपेंड करता है। तो viral load का कॉन्सेप्ट मुझे आपको बताना था कि आज के बाद जब भी आपको कहीं भी सुनने को आए कि ये ट्रीटमेंट है, उससे बस ये सोचिएगा कि कहाँ पर वायरस का लोड कैसे कम हो रहा, और अपने एरिया में ध्यान दीजिए कि हाँ क्या ये मुझे काम आएगा या नहीं मेरे केस में। तब आप डिसाइड करिए कि आपके केस में क्या बेहतर है क्या नहीं। और याद रखिए, जैसा हम हमेशा कहते हैं, अपना सेनापति चुनिए, अपना डॉक्टर चुनिए, वो डॉक्टर बहुत जरूरी है इसमें। So viral load is a factor which you should know and which everybody should discuss. सही लगा, बात अच्छी लगी तो शेयर करिएगा और Subscribe करिए। Thank you so much, stay connected, stay healthy.